अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक को टच करने वाले हैं जहां पे डेटा साइंटिस्ट बहुत ज़्यादा अक्सर घबरा जाते हैं। <clears throat> सॉरी, मेरे गले में थोड़ी प्रॉब्लम हो गई थी and you know what I mean to say that. खैर, तो यहाँ पे <laughs> हमने करना क्या है, हमने परसेंट चेंज कैलकुलेट करनी है। सो, इसका फार्मूला क्या होता है वो आपको भी पता होना चाहिए। Is equal to लगाने के बाद ये वाली वैल्यू, ठीक है, और इसके बाद माइनस ये वाली वैल्यू एंड हम इसको डिवाइडेड बाय this value करते हैं, राइट। और ये हमारे पास पॉइंट सिक्स आ जाता है। क्या ये तरीका ठीक है? आपको पता है इस तरीके का? तो पॉइंट सिक्स आ जाता है। लेकिन अब अगर हमने इसकी परसेंट कैलकुलेट करनी हो तो हम इसको सारी वैल्यू को मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड करते हैं। तो यहाँ पे आप देखें कि सिक्सटी परसेंट हमारे पास ज़्यादा सेल हुई है एज़ कम्पेयर टू दो हज़ार अठारह, ठीक है। अब अगर हम यहाँ पे एक और तरीके से करना चाहें इसे कैलकुलेट, हम क्या करेंगे, this one minus this one और इसके ऊपर ब्रैकेट लगा दी, इसके ऊपर ब्रैकेट लगा दी and then divided by this one, ये कर दिया। करने के बाद ट्वेंटी नाइन पॉइंट समथिंग आ गया। अब यहाँ पे सिर्फ परसेंट साइन या कंट्रोल शिफ्ट परसेंट पे क्लिक करेंगे ना तो आपकी परसेंट कैलकुलेट हो जाएगी। जैसे यहाँ पे हमने हंड्रेड किया था ना, मैं इसको ख़त्म करता हूँ, यहाँ पे सिर्फ परसेंट साइन पे क्लिक करता हूँ तो आप देखें सिक्सटी परसेंट सेल है इंक्रीज़ की, यहाँ पे twenty nine sixty percent sale increase की है। अब यहाँ पे इसको कैलकुलेट करना है तो मैं ब्रैकेट ओपन करता हूँ, इस पर क्लिक करता हूँ, माइनस लगाता हूँ, ये वाली वैल्यू आ जाती है और ब्रैकेट बंद करता हूँ, divided by again this one, इस पर क्लिक करने के बाद मेरे पास ये वैल्यू आ जाती है। मैंने परसेंट में कन्वर्ट करना तो सिंपल परसेंट पे क्लिक करूँगा तो वो ऑटोमेटिकली मल्टीप्लाइड बाय हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। कंट्रोल शिफ्ट परसेंट भी आप क्लिक कर सकते हैं। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, equal to this bracket open this one minus this one bracket बंद डिवाइडेड बाय this one. करने के बाद मैंने यहाँ पे क्लिक किया, कंट्रोल शिफ्ट और परसेंट का बटन दबाया तो ये परसेंट आ गया। तो आप इस तरीके से परसेंटेज कैलकुलेट कर सकते हैं। तो आपने अब क्या करना है, एक डमी डेटा सेट बनाना है जिसमें मैथमेटिक्स के नंबर आपने लिखने हैं, यहाँ पे टोटल रख लेने हैं और हर बंदे के कैलकुलेट करने हैं। फॉर एग्जांपल टोटल यहाँ पे आ गया, टोटल मार्क्स वो होते हैं हंड्रेड, ठीक है, टोटल मार्क्स, ठीक है, हंड्रेड होते हैं, लेकिन आपने रखने हैं वन ट्वेंटी। वन ट्वेंटी रखने के बाद यहाँ पे नेम लिखना है, फॉर एग्जांपल अम्मार के कितने हैं, तो यहाँ पे आप कोई भी और नाम लिख लें, कलीम के कितने हैं, हबीब के कितने हैं, मूसा के कितने हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप नंबर लिख सकते हैं। For example sixty seven, eighty nine, eighty eight, one ten या वन इलेवन। तो आपने इनकी परसेंटेज कैलकुलेट करनी है मार्क्स की इसकी बेस पे। अगर आप परसेंटेज पे प्रैक्टिस नहीं करते तो आपको प्रॉब्लम होती है, you know that, और प्रॉब्लम से बचने के लिए आपको परसेंट कैलकुलेट करनी आनी चाहिए। तो हम किस तरीके से करते हैं मैंने आपको बता दिया, तो आप इसको कैलकुलेट करके मुझे ज़रूर टेलीग्राम पे भेजिएगा। मेरे डिफरेंट कोर्सेज देखने के लिए एक्सेल, पाइथन, एसक्यूएल और जितने भी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है to be a data scientist या डेटा एनालिस्ट डिस्क्रिप्शन के अंदर दिए हुए हैं, प्लीज़ उन्हें भी चेक करें। सब्सक्राइब करें चैनल को। Take care, see you in the next video. अल्लाह निगहबान।